Hello friends, welcome to Rasoi Ghar. तो फ्रेंड्स, aaj hum बनाएंगे thandai. तो ठंडाई वैसे तो होली और शिवरात्रि पे विशेष तौर से बनाई जाती है, पर आप पूरी गर्मी भी इसका आनंद ले सकते हैं और ये पीने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये ठंडाई की रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो देख लेते हैं इस ठंडाई को बनाने के लिए हमें किन किन सामान की आवश्यकता होगी। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने आधा बाउल खसखस का दाना लिया है, पंद्रह पीसेस मैंने बादाम के लिए हैं, पंद्रह पीसेस मैंने काजू के लिए हैं और आधा बाउल मैंने चीनी ली है, बारह से पंद्रह मैंने काली मिर्च ली है, दो चम्मच मैंने सौंफ के लिए हैं और आठ दस पिस्ता है, सात आठ हरी इलायची ली है और सात आठ धागे हम केसर के यूज़ करेंगे। और इसके अलावा हमें एक लीटर दूध की आवश्यकता होगी। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके लिए खसखस का दाना, बादाम, काजू, इलायची, पिस्ता, सौंफ, काली मिर्च और केसर के धागे, इन सबको हम एक कटोरे में लेके पानी डाल के इन सबको भिगो के रख देंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैंने इन्हें पहले से ही भिगो के रखा हुआ है, क्योंकि हमें इसे तीन से चार घंटे के लिए भिगोना होता है, तभी इसका एक बारीक पेस्ट बनकर तैयार होगा। तो इसे मैंने पहले से ही भिगो के रख रखा था चार घंटे के लिए। और एक तरफ मैंने गैस चालू करके दूध भी बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारा दूध गर्म होता है तब तक हम जो हमने ये सारे dry fruits गला के रखे हुए थे, इसका हम एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। तो अभी मैं इसका सारा पानी निकालते हुए सारे ड्राई फ्रूट को एक मिक्सी के जार में डाल दूंगी और हम इसे बिल्कुल एक स्मूथ इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। और यदि हमें पानी की आवश्यकता हुई तो मैं यही पानी इसमें यूज़ कर लूँगी। और अब मैं ढक्कन लगा के इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। पेस्ट जितना ही आप बारीक बना सके उतना बारीक बनाएं, क्योंकि जितना बारीक होगा उतना फ्लेवर दूध में इसका अच्छा आएगा। और दूध भी हमारा बॉईल हो चुका है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो चीनी की मात्रा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर लें और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। और अब हमने जो पेस्ट बनाया हुआ है वो डाल देंगे हम इसमें।
तो ये सारा पेस्ट मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे हिलाकर। और अब हम इसे अच्छे से फिर से बॉईल होने देंगे। लगभग पाँच से सात मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही बॉईल होने देंगे गैस पे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से बॉईल हो चुका है पेस्ट हमारा और दूध में अच्छे से मिक्स हो चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ठंडा होने से पहले हम इसे एक बार छान लेते हैं, फिर हम इसे ठंडा करेंगे। तो किसी भी छन्नी की सहायता से हम इसे सारा छान लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे छान लिया एक भगोने में और इसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो ये अच्छे से ठंडा हो चुका है और अब हम इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो गिलास लिए हैं और इस तरह से हम इसे डाल के सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, होली पे आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएँ क्योंकि ये पीने में बहुत टेस्टी लगती है। और ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल के मैं इसकी गार्निशिंग कर दूंगी। तो यहाँ थोड़े से बादाम और थोड़े से पिस्ता के पीसेस मैं डाल रही हूँ। तो ये ठंडा ठंडा ड्रिंक बन करके तैयार है। तो फ्रेंड्स, मेरी तरफ से इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियो को लाइक एंड।